केरल ने जी एस्टी विभाग के छह अधिकारियों को दुकान के अंदर बंद कर दिया वे टेक्स चोरी के मामले में छापे मारी करने गए थे जानकारी मिलते ही पुलीस मोके पर पुहँची और अधिकारियों को दुकान से निकाला दुकानदारों का कहना है कि उन्हों ने या उनके साथियों ने किसी अधिकारी को दुकान में बंद नहीं किया कुछ दुकाने जरूर बंद की गई थी क्योंकि हमें नमाश पढ़ने मस्जिद जाना था हमने अधिकारीों को इस बारे में पहले ही जानकरी दे दी थी मामला केरल के कोजी कोट जिले का है शुकरवार को GST विभाग की 50 सदस्यों की टीम एक मार्केट में छापे मारी के लिए पहुची थी SM स्ट्रीट, तिरुवननूर और स्पेस मॉल में इस्थित करीब 25 दुकानों में छापे मारी करनी थी मार्केट में GST के अधिकारियों को देखते ही दुकानदार विरोत करने लगे हलाकि अधिकारियों ने किसी तरह उन्हें समझाया और छापे मारी शुरू की इस दोरान कुछ दुकानदारों ने 6 अधिकारियों को एक दुकान में बंद कर दिया लेकिन पुलिस मोके पर पहुँच गई और अधिकारियों को बहा निकाला GST विभा की टीम जिन 25 दुकानों में छापे मारे करने पहुची थी ये दो लोगों के पार्टनर्शिप में थी जिन में से एक चेल में है टीम को इंपुट मिले थे कि इन दुकानों के मालिकों ने 27 करोड की टेक्स चोरी की है इसके बाद टीम ने ये चापे मारी अभियान शुरू किया ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ दह लेगा